Hello everyone, welcome back to another video. आज इस वीडियो में आप लोगों के डिमांड पर एक कनेक्शन वीडियो मैं बना रही हूँ, ठीक है। और किस चीज़ का कनेक्शन मैं पिछली वीडियो में आप लोगों को बताई थी दैट जब भी आप लोग बेयर एक्ट पढ़ोगे और कोई ड्राफ्टिंग करोगे तब आपको पार्टीज़ का जो कन्वर्सेशन है उसके साथ जो बेयर एक्ट का प्रोविजन है उसका एक कनेक्शन बना लेना है। और मैं आपको एग्जाम्पल भी दी थी उस वीडियो पर दैट जब भी आपके पास कोई सेक्शन 498 ए crpc के तहत केस आएगा तब आपको बहुत सारा सेक्शंस का कनेक्शन बनाना पड़ेगा, जैसा कि section 198 of the code of criminal procedure, क्योंकि section 498 A and section 198 A CrPC they goes hand in hand, ठीक है। तो आपको इसका कनेक्शन बनाना पड़ेगा। एंड दूसरा आपका इंडियन एविडेंस एक्ट देखना पड़ेगा, that is section 113 A, 113 B, 113 A and B, ये जो सारा सेक्शन है ये प्रिजम्पशन के ऊपर बात करता है। और इसके साथ डाउरी डेथ, इसका जो प्रोविजन है that is section 304 B of the Indian penal code, इसको भी कनेक्ट करना पड़ेगा। एंड और भी सेक्शन मतलब जुड़ते चले जाएगा, ठीक है। मैं ये एग्जांपल आपको दी थी पिछली वीडियो में। और मैं ये भी बताई थी दैट जब भी कोई केस आप कोर्ट में फाइल करोगे ड्राफ्टिंग करने के बाद, तब आपको बिल्कुल विजुअलाइज कर लेना है वो वाला केस कौन सा प्रोसीडिंग से गुजरने वाला है। आपका बेयर एक्ट को पढ़ने का तरीका, समझने का तरीका और इससे आपका जो इंट्यूशन बनेगा, इंट्यूशन मतलब कुछ देख लेने का पावर, ये जो बनेगा ना, वही आपको at the end of the day एक सक्सेसफुल क्रिमिनल लॉयर बनाएगा। और मैं यहाँ पर क्रिमिनल लॉयर क्यों बोली, because क्रिमिनल लॉयर को सबसे पहले ट्रायल सीखना पड़ता है। और व्हाट इज ट्रायल, ठीक है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सेशंस कोर्ट में कैसे ट्रायल होता है। यस, मैं ये अगला कुछ ही मिनटों में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी कोर्ट ऑफ सेशन में ट्रायल कैसे चलता है, ठीक है। और ये बताया गया है चैप्टर 18 of the code of criminal procedure, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पर एज्यूम करूंगी आपके पास ऐसा कोई केस आया है जिसको आप कोर्ट ऑफ सेशन में ट्रायल करवाओगे, ठीक है। जैसा कि, अ, डाउरी डेथ हो सकता है, रेप, मर्डर, ये सारा का सारा जो वारंट केसेस होता है इसको सेशंस ट्रायल केस भी बोला जाता है। और ये क्यों पता है, जो सारा केसेस crpc में बताया गया है वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आप अगर ऑब्जर्व करके पढ़ोगे तो दो कैटेगरी का ऑफेंस आपको देखने को मिलेगा। एक है वारंट केस और दूसरा है summons case. Warrant case and summons case इसको ही डिफाइन किया गया है, बाकी और कोई ऑफेंसेस को डिफाइन नहीं किया गया है, ठीक है। और वारंट केस किसको कहा जाता है? वारंट केस मतलब जो सारे offences punishable with more than 2 years, not up to exceeding 2 years, वो सारे ऑफेंसेस को वारंट केस बोला जाता है। और जब भी कोई वारंट केस मतलब रेप, मर्डर, ये सारे ऑफेंसेस को सेशंस कोर्ट में ट्रायल किया जाएगा तब जो प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा वो है चैप्टर 18, ठीक है। तो वारंट केस का ट्रायल जब सेशन कोर्ट में होगा, जो ट्रायल प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा उसको ही बोला जाएगा sessions trial, ठीक है। दूसरा टाइप का जो ऑफेंस है वो है समन्स केस। समन्स केस क्या है? वो सारा केसेस वारंट केस नहीं है, वही समन्स केस है, ठीक है। ये सिंपल सा डेफिनेशन आपको याद रखना है, ये आपको समझने में हेल्प करेगा आपका केस कौन सा कोर्ट में फाइल होगा, ठीक है। तो अभी चलिए जान लेते हैं सेशन कोर्ट में कैसे ट्रायल चलता है, ठीक है। तो chapter 18 of the code of criminal procedure ये सेशंस कोर्ट में कैसे ट्रायल चलता है इसके बारे में डील करता है, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा दो चीज़, बस दो चीज़, ठीक है। Number one, session court directly cognizance नहीं ले सकता है, ठीक है। डायरेक्टली कॉग्निजेंस का मतलब क्या? सबसे पहले कॉग्निजेंस मतलब जब भी कोई मैजिस्ट्रेट आप जो केस लेके उनके पास गए हो उस केस के ऊपर उनका माइंड अप्लाई करता है, मतलब मैजिस्ट्रेट जब कोई केस के ऊपर अपना माइंड अप्लाई करता है तब बोला जाता है कॉग्निजेंस उन्होंने ले लिए हैं, ठीक। एक सिंपल सा कंसेप्ट ये आपको याद रखना है। और कॉग्निजेंस ये जो टर्म है crpc पर कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है, ठीक है। और मोस्ट सरप्राइजिंगली ट्रायल ये जो वर्ड है ना इसको भी डिफाइन नहीं किया गया है crpc में। तो ये जो वर्ड है ये स्टैट्यूट टू स्टैट्यूट वेरी करता रहता है, ओके। तो सबसे पहला कॉग्निजेंस मतलब जज कोई magistrate, suppose I am a magistrate and आप जो केस मेरे पास लाए हो मैं उसके ऊपर अपना माइंड अप्लाई कर चुकी हूँ, अपना जुडिशियल माइंड अप्लाई कर चुकी हूँ, तब कहा जाएगा मैजिस्ट्रेट उस केस का कॉग्निजेंस ले लिए है। और कॉग्निजेंस के बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो आपको पढ़ना पड़ेगा section 190 of the code of criminal procedure. यहाँ पर दोस्तों ध्यान दीजिएगा, मैं एक के बाद एक सेक्शन बताती जा रही हूँ, यही कनेक्शन है। आप बहुत ही ऑब्जर्व करके सुनिएगा, मैं एक के बाद एक सेक्शन बताती चली जाऊंगी और किसके बाद कौन सा सेक्शन आएगा। और ऐसा नहीं है सेक्शन 1 के बाद सेक्शन 2 आएगा, सेक्शन 1 के बाद सेक्शन 100 भी आ सकता है crpc में, ठीक है ना। तो बहुत ही ध्यान लगा के सुनिएगा। तो सबसे पहला court of session directly cognizance नहीं ले सकता है, और दूसरा court of session directly cognizance ले सकता है, और कहाँ पर? Only in case of section 199 subsection 2 of the code of criminal procedure. मतलब जब भी कोई ऑफेंस सेक्शन 199 सबसेक्शन 2 के तहत आएगा तब court of session directly cognizance ले सकता है। इवन if जब वो मैटर कोई मैजिस्ट्रेट के कोर्ट में फाइल हुआ है ना, तब सेशन कोर्ट वही केस को वहां से उठा करके अपना कोर्ट में ले सकता है, अगर सेक्शन 199 सबसेक्शन 2 अप्लाई हो रहा है। और 199 सबसेक्शन 2 क्या डील करता है? डिफेमेशन केसेस, मतलब मानहानि cases of the constitutional functionaries, मतलब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, लोकसभा का स्पीकर, गवर्नर, इन सब का अगर कोई मानहानि हो जाए तब कोर्ट ऑफ सेशन 199 सबसेक्शन 2 के तहत वो केस अपना कोर्ट में डायरेक्टली कॉग्निजेंस ले सकता है, ठीक है। और अभी ये पहला पॉइंट पर रिटर्न करते हैं, और वो क्या है? सेशन कोर्ट डायरेक्टली कॉग्निजेंस नहीं ले सकता है। और ये क्यों? क्योंकि 193 of the code of criminal procedure, 193 CrPC ये एक बैरियर क्रिएट करता है, ये एक बार क्रिएट करता है सेशन कोर्ट का जो प्रोसेस है डायरेक्टली कॉग्निजेंस लेने का वहाँ पर एक एम्बार्गो सेट करता है। बट यहाँ पर एक और सेक्शन है जिसके तहत कोर्ट ऑफ सेशन कॉग्निजेंस ले सकता है, और वो कौन सा सेक्शन है? वो है section 209 of the code of criminal procedure. ये बताता है जो सारा offences exclusively triable by the court of session है, मतलब सेशन कोर्ट वो सारा केसेस को ट्रायल कर सकता है और वो केस कोई मजिस्ट्रेट कोर्ट में चल रहा है। ध्यान दीजिए दैट सपोज मेरा जो कोर्ट है एक मजिस्ट्रेट का कोर्ट है और आपका जो कोर्ट है वो सेशंस कोर्ट है, ठीक है। सपोज मैं मेरी कोर्ट से आपका कोर्ट में वो केस भेज रही हूँ, मतलब कमिट कर रही हूँ, ठीक है, तब सेक्शन 209 अप्लाई हो जाता है। तो यही सिचुएशन को बोला जाता है जब मजिस्ट्रेट कोर्ट से सेशन कोर्ट में कोई केस जा रहा है, इसको ही बोला जाता है कमिटल प्रोसीडिंग्स, और वो मेंशन किया गया है section 209 ऑफ द crpc पर, ठीक है। आई होप अब तक पूरा कंसेप्ट क्लियर हो चुका है। और अभी मैं एंटर कर रही हूँ सेशन कोर्ट में कैसे कोई केस का शुरुआत होता है, ओपनिंग होता है उस पर, ठीक है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो चैप्टर 18 of the code of criminal procedure opening section है 225 एंड क्लोजिंग सेक्शन है 237। ये बिल्कुल आप दिमाग में घुसा लीजिए। तो सबसे पहले कोर्ट ऑफ सेशन में under section 225 पब्लिक प्रोसिक्यूटर ट्रायल को कंडक्ट करते हैं अंडर सेक्शन 225, ठीक है। और 225 के बाद आएगा 226, जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है वो केस को ओपन करेंगे, ठीक है। और इसको कहा जाता है ओपनिंग ऑफ द केस, मतलब जो विक्टिम पार्टी है जो स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं क्रिमिनल केस में, उसको बोला जाता है पब्लिक प्रोसिक्यूटर, ठीक है। सरकारी वकील वो सेशन कोर्ट में अंडर सेक्शन 226 केस को ओपन करते हैं। यहीं से आपको समझ में आएगा सरकारी वकील कौन है। सरकारी वकील एक ब्रीफ समरी दे करके केस को ओपन करेंगे और इसके बाद आ सकता है दो सेक्शन, और वो कौन सा है, सेक्शन 227 या फिर सेक्शन 228। और ये क्यों? अगर सपोज जब पब्लिक प्रोसिक्यूटर केस को ओपन किए तब कोई भी केस मेड आउट नहीं हो रहा है, मतलब कोई भी ग्राउंड नहीं बन रहा है उस केस के साथ आगे प्रोसीड करने, अगर ऐसा सिचुएशन अराइज हो तो सेक्शन 227 अप्लाई होगा और वहां पर जो मजिस्ट्रेट है उनको रीजन बताना पड़ेगा, रीजन रिकॉर्ड करके डिस्चार्ज भी कर सकता है, ठीक है। तो अगर कोई केस नहीं बनेगा तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के केस ओपन करने के बाद सेक्शन 227 पर रीजन ऑर्डर पास करके डिस्चार्ज भी किया जा सकता है। और अगर दूसरा सिचुएशन हो और वो क्या है, सपोज कोई केस मेड आउट हो रहा है और अगर कोई केस मेड आउट हो रहा है मतलब जज को लग रहा है दैट सब कुछ कंसिडर करके दैट जो एक्यूज्ड पर्सन है वही ऑफेंस किया है, अगर जज को ऐसा लगता है तब वो सेक्शन 228 में फ्रेमिंग ऑफ चार्ज करेंगे।
मतलब सेशंस कोर्ट में चार्ज फ्रेम होता है under section 228 of the code of criminal procedure. तो चार्ज फ्रेम करने के लिए वो आगे बढ़ जाएंगे। और अभी यहाँ पर दो सिचुएशन अराइज हो सकता है, मतलब section 228 clause A and section 228 clause B. Clause A बात करता है जब कोई मजिस्ट्रेट को लगेगा दैट जो एक्यूज्ड है वही ऑफेंस किया है, बट वो ऑफेंस वो मजिस्ट्रेट के द्वारा ट्रायबल नहीं है, मतलब वो ट्रायल नहीं कर सकता है, तब वो केस को सीजेएम के पास, मतलब चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास या फिर कोई और अलग जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास ट्रांसफ़र करने के लिए एक ट्रांसफ़र ऑर्डर पास करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप बेर एक्ट खोल करके देख लेना दैट यहाँ पर मे यूज़ किया गया है। मे मतलब वो यहाँ पर चार्ज फ्रेम करके भी भेज सकते हैं, नहीं भी करके भी भेज सकते। सो मे मतलब डिस्क्रिशनरी इन नेचर, ओके। और जब भी इस सेक्शन पर कोई ट्रांसफ़र ऑर्डर पास किया जाएगा, जब ये केस कोई सीजेएम के पास जाएगा, मतलब चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास जाएगा, तब ये केस को एज वारंट ट्रायल इसके हिसाब से ट्रायल किया जाएगा। और अभी आती हूँ दूसरा सिचुएशन, और वो है 228 क्लॉज बी। 228 क्लॉज बी डील करता है exclusively triable by the court of session, मतलब मजिस्ट्रेट को लग रहा है वो एक्सक्लूसिवली ट्रायबल है उनके कोर्ट के ही द्वारा, मतलब वो ट्रायल कर सकता है जो केस उनके पास आए हैं, तब वो उस केस को खुद भी ट्रायल कर सकता है। और अगर यही स्टेज पर अगर मजिस्ट्रेट को लगता है ये एक्यूज ने कुछ किया है, यही कुछ गड़बड़ किया है और वो गिल्टी प्लीड कर रहा है, मतलब मजिस्ट्रेट एक्यूज को पूछेगा डू यू प्लीड गिल्टी, मतलब आप अपना दोष मानते हो, ऐसा पूछना एक मतलब कोर्ट का रिचुअल है, ठीक है। और अगर एक्यूज ने बोलता है यस आई प्लीड गिल्टी, मतलब मैं ही किया हूँ, तब ये सिचुएशन पर इमीडिएटली सेक्शन 229 अप्लाई हो जाएगा। और अगर वो अपना दोष मान लेता है तब सेक्शन डायरेक्टली 229 से 236 में चला जाएगा। और 236 डील करता है प्रीवियस कन्विक्शन के बारे में। प्रीवियस कन्विक्शन मतलब उनको कोई पहले भी कन्विक्शन दिया गया है या फिर नहीं, ये देखा जाएगा, ठीक है। यूजुअली ये देखा जाता है जब भी कोई एक्यूज्ड गिल्टी प्लीड करता है ना, उसको मजिस्ट्रेट तुरंत अरेस्ट नहीं कर लेता है। मजिस्ट्रेट अगर चाहते हैं तो उनको मतलब ट्रायल फेस करवाते हैं, क्योंकि हमारे जुडिशरी सिस्टम का ये नियम है हंड्रेड थाउजेंड ऑफ एक्यूज्ड को छूट दे दिया जाए बट एक इनोसेंट पर्सन को सज़ा नहीं मिल सकता है, तो इसीलिए ट्रायल उनको फेस करवा सकते हैं अगर मजिस्ट्रेट चाहे। अभी मैं आगे बढ़ती हूँ ट्रेडिशनल अप्रोच में, और वो क्या है, ये जाहिर सी बात है कोई भी एक्यूज्ड वो गिल्टी प्लीड नहीं करेगा, ठीक है। हम लॉयर लोग भी मतलब बता देते हैं अगर कुछ किया है तो गिल्टी नहीं प्लीड करने का, जो प्रोसीजर होगा देखा जाएगा, ठीक है, ऐसा मतलब होता है। क्योंकि ये तो आप सुने ही होंगे, डॉक्टर और लॉयर इन सबको अगर आप खुल के कुछ नहीं बताओगे ना, तब मतलब समझ लो आपका लग गई,
तो सुन लो सर।
बातों का बतंगड़ बनाकर ही लखनऊ शहर का बेस्टम बेस्ट वकील बना हूं मैं।
ठीक है। तो डॉक्टर एंड लॉयर को सब कुछ खुल के बताना पड़ता है। तो इसीलिए जहाँ पर एक्यूज्ड गिल्टी प्लीट नहीं कर रहा है, अपना दोष नहीं मान रहा है, वहाँ पर under section 230 of the CrPC prosecution party है उनके लिए एविडेंस के लिए डेट दिया जाएगा। मतलब आप इस डेट पर एविडेंस लाके हाजिर होंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको कनेक्ट करना पड़ेगा section 3 of the Indian Evidence Act, क्योंकि एविडेंस ये जो टर्म है ना, section 3 of the Indian Evidence Act में बताया गया है। और अभी यहाँ पर प्लीज पे अटेंशन, यहाँ पर आएगा और important section of the Indian Evidence Act, और वो है 137, 138, एग्जामिनेशन, क्रॉस एग्जामिनेशन, री एग्जामिनेशन। मतलब जो क्रॉस एग्जामिनेशन होता है यही वो स्टेज है। और इसके साथ जो जज है उनके लिए कौन सा सेक्शन अप्लाई होता है पता है? उनके लिए सेक्शन 276, 278, 277 ऑफ द CrPC ये जज के लिए अप्लाई होता है, क्योंकि उनको रिकॉर्ड करना पड़ता है ये सारा का सारा जो हिसाब किताब है। और अभी मेरे को बताओ, क्या आपको ये सारा चीज़ लॉ कॉलेज में पता चला था?
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है।
और यही जो पढ़ने का तरीका है ना, ये जुडिशरी वाले यही चाहते हैं, मतलब जो एग्जाम जुडिशरी एस्पिरेंट देंगे, जो एक जज बनना चाहते हैं, उनको बिल्कुल ऐसे ही आंसर को खाते पर लिखना पड़ेगा, एक के साथ एक कनेक्ट करके, ठीक है। अभी मैं आगे बढ़ती हूँ, वही सेक्शन 231 पर। 231 बताता है एविडेंस ले रहे हैं मैजिस्ट्रेट, मतलब प्रोसिक्यूशन पार्टी का जो एविडेंस है ये लिया जा रहा है, ठीक है। और ये जो सेक्शन है इसके साथ आपको पढ़ना पड़ेगा सेक्शन 313 subsection 1 clause B of the CrPC। ये बताता है स्टोरी ऑफ द एक्यूज्ड, मतलब जो एक्यूज्ड है उनको भी अपना जो स्टोरी है, मतलब कैसे कुछ हुआ, ये बोलने का मौका दिया जाएगा, ठीक है। सो एक्यूज्ड पर्सन को एक अपॉर्चुनिटी दिया जाएगा अपना स्टोरी एक्सप्लेन करने का। और यहीं पे सेक्शन 314 ऑफ द CrPC यह भी अप्लाई हो जाता है। ये मेमोरेंडम ऑफ आर्ग्यूमेंट के बारे में डील करता है। अभी आती हूँ सबसे important stage of the sessions trial, और वो कौन सा है? प्रोसिक्यूशन पार्टी का जो एविडेंस है वो लेने के बाद दो सिचुएशन अराइज हो सकती है, एक है 232 और दूसरा है 233। अब ये 232 कब अप्लाई होता है? 232 अप्लाई होता है जहाँ पर प्रोसिक्यूशन पार्टी का एविडेंस देने के बाद कोई भी मतलब ऐसा चीज़ सामने नहीं आ रहा है जो एक्यूज्ड का जो दोष है उसको प्रूव कर रहा है, मतलब उसको गिल्टी प्रूव कर रहा है।
वहाँ पर अगर ऐसा कोई सिचुएशन नहीं अराइज होता है एविडेंस देने के बाद भी, तब उनको एक्विटल दिया जाएगा, मतलब बेकसूर खलास किया जाएगा अंडर सेक्शन 232। और अगर बेकसूर खलास नहीं किया जा रहा है, मतलब ऐसा कुछ प्रमाण आ रहा है जो एक्यूज्ड का तो दोष है उसको प्रूव कर रहा है, या फिर ऐसा लग रहा है कि एक्यूज्ड ने ही कुछ किया है, तब डिफेंस पार्टी एविडेंस दे करके अपना डिफेंस पर घुसेंगे। और यहाँ पर section 311 of the code of criminal procedure जो मटेरियल एविडेंस के बारे में डील करता है, यहाँ से जुडिशियरी में भी क्वेश्चन पूछा जाता है अंडर सेक्शन 311 ऑफ द crpc, तो ये सेक्शन अट्रैक्ट होता है, ठीक है। अभी आती हूँ नेक्स्ट स्टेज पर, और वो है 234। 234 आर्ग्यूमेंट स्टेज है और ये स्टेज पर आपको पढ़ना पड़ेगा 314 ऑफ द crpc. अभी एकदम कंक्लूजन ऑफ ट्रायल पर हम लोग आ गए हैं, मतलब ये सारा का सारा जो हिसाब किताब था ना, ऐसा करके ट्रायल चला और अभी आएगा कंक्लूजन ऑफ द ट्रायल, मतलब ट्रायल का एकदम एंड स्टेज, ठीक है। तो after hearing argument on law point under section 234, यहाँ पर आएगा 235। 235 क्या डील करता है? डील करता है आइदर एक्विटल और कन्विक्शन, मतलब अगर प्रूव हो रहा है तो अक्विटल दिया जाएगा। अरे नहीं नहीं सॉरी, अगर प्रूव हो रहा है मतलब दोषी मिल रहा है तब उनको कन्विक्शन दिया जाएगा, और अगर कुछ प्रूफ नहीं हो रहा है तब अक्विटल दिया जाएगा। और सेक्शन 235 क्लॉज 1 को पढ़ना पड़ता है 360 ऑफ द crpc. 360 crpc जो एडमोनिशन के बारे में डील करता है। और ये क्या है, सपोज कोई ऐसा एक्यूज्ड है, उनका उम्र बहुत ही कम है, उसको कुछ डांट लगा करके सुधारा जा सकता है, और ये डांट वांट लगाने के लिए ना सेक्शन 360 आएगा। तो ये डांट लगाने वाला जो प्रोविज़न है सेक्शन 360 एंड ऑल, ये अप्लाई हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, ये देख करके मजिस्ट्रेट आगे प्रोसीड करेंगे, ठीक है। और अभी एकदम आखिरी stage that is section 236 crpc, और ये डील करता है प्रीवियस कन्विक्शन, मतलब पहले भी उनको कोई कन्विक्शन हुआ था या नहीं, और इसको पढ़ना पड़ेगा section 211 सबसेक्शन 7 ऑफ द crpc, मतलब प्रीवियस कन्विक्शन का जो सारा एविडेंसेस है वो लिया जाएगा, इसके लिए सेक्शन 211 सबसेक्शन 7 के साथ पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और अभी the closing section of chapter 18 that is section 237 crpc जो डील करता है दैट इसको पढ़ना पड़ेगा, मतलब सेक्शन 237 को पढ़ना पड़ेगा सेक्शन 199 सबसेक्शन 2 के साथ, जो डील करता है दैट सेशंस कोर्ट डायरेक्टली कॉग्निजेंस ले सकता है, जैसे कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनरीज के डिफेमेशन केस हो गया, तो वैसा केस अगर आए उसको instituted otherwise than an police report, मतलब पुलिस रिपोर्ट के बाहर, मतलब otherwise than an police report जैसा केसेस इंस्टीट्यूट होता है वैसे ट्रीट करके प्रोसीडिंग्स किया जाएगा, ऐसा डील करता है, ठीक है। अभी क्या आपको समझ में आया सेशंस कोर्ट में कैसे एक केस का ट्रायल चलता है?
और ऐसे ही आपको पढ़ना पड़ेगा अगर आप जुडिशियरी भी क्रैक करना चाहते हो या फिर आप एक सक्सेसफुल एडवोकेट बनना चाहते हो लिटिगेशन में। और हमारे इंडियन जुडिशियरी में चार तरह की ट्रायल के प्रोसीजर के बारे में बताया गया है और उनमें से एक हो गया ये sessions trial. अभी और तीन है, अगर आप चाहो मैं उसके ऊपर भी वीडियो आपको बना करके दे सकती हूँ और इसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा, इस वीडियो को शेयर करना पड़ेगा। अगर शेयर करोगे तो बनाऊंगी, नहीं तो नहीं बनाऊंगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये प्रोसीजर समझ में आया है। मैं इससे भी और एडवांस लेवल पर आपको लेके जा सकती हूँ। अगर आप चाहो तो कमेंट करके बताओ। वो भी एक रिक्वेस्ट रहेगा, हो सके तो आपके दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर करो और उनके साथ डिस्कस करके पढ़ो। मैं भी अपना कॉलेज डेज में अपना दोस्तों के साथ डिस्कस करके पढ़ती थी ताकि उनको भी समझ आए और नॉलेज को शेयर करोगे तब वो बढ़ेगा। स्टैगनेंट करके कुछ भी नहीं होता है, ठीक है ना। और इसी के साथ ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो पर। So till then stay happy, stay blessed, keep learning new things and thank you so much for watching this video. Have a nice day.